नमस्कार दोस्तों, पर फिर स्वागत है आपके अपने चैनल Fantasy Win Prediction में। तो दोस्तों मैं जो मैच कवर करने वाले हैं नेशनल टी ट्वेंटी कप का ग्यारहवां मैच है, जो कि दोस्तों में खेला जाएगा। KHP vs SOP teams के बीच डीप करेंगे इस वीडियो में फुल स्टेप पोजीशन को। दोनों टीमों के प्लेयर के stats according to batting order से आपको बता दूंगा। इस मैच का टीम कॉम्बिनेशन क्या रहने वाला है हमारा, वो भी आपको इस वीडियो से मिलने वाला है। दोस्तों वीडियो लाइक करके आपने शुरुआत करना, आपका एक लाइक हमें अति उत्साहित करता है कार्य करने के लिए। और जिन लोगों ने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल सब्सक्राइब करके बेल का आइकन जरूर प्रेस कर लें, जिससे आने वाले मैच की वीडियो आपको टाइम पे मिलती रहे। दोस्तों जो हमारा फाइनल अपडेट आपको मिलेगा, जो हमारी फाइनल टीम मिलेगी आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पे मिलेगी, तो अपनी जल्दी से आके हमारे टेलीग्राम चैनल से भी जुड़ जाना, जिसका लिंक आपको मिल जाएगा इसी वीडियो को डिस्क्रिप्शन और फर्स्ट कमेंट पिन किया हुआ लिंक पर क्लिक करके तुरंत आप टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लीजिए। दोस्तों कभी कभार यदि लिंक वर्क ना करे तो आप डायरेक्टली टेलीग्राम पर सर्च करके चैनल ज्वाइन कर सकते हैं। टेलीग्राम पर जाके सर्च करें at the rate real F W P, आपको Fantasy Win Prediction का चैनल दिखेगा। बीस हज़ार के आसपास सब्सक्राइबर का चैनल होगा, वही हमारा एकमात्र रियल चैनल है और उसी चैनल को आपने ज्वाइन करना। दोस्तों बात कर लेते हैं मैच की, तो मैच मॉर्निंग में सुबह दस बजे से स्टार्ट होगा और दोस्तों मैच होने वाला है पिंडी क्रिकेट स्टेडियम रावलपिंडी पाकिस्तान के अंदर ये मैच खेला जाएगा। यदि बात करें दोस्तों मैं विकेट की, तो यहाँ का विकेट ओवरऑल बैलेंस होता है। और दोस्तों हालांकि इस विकेट पे जो शुरुआती ओवर्स होते हैं, खासकर दोस्तों शुरुआती पाँच छः ओवर, उसमें पेसर्स को एक्स्ट्रा एडवांटेज मिलता है, तो इसलिए ज़्यादा ज़्यादातर टीमें क्या करती हैं, जो टीम टॉस जीतती है पहले बॉलिंग करने की कोशिश करती है। हालांकि दोस्तों इस मैच में आप डेढ़ सौ के आसपास ही स्कोरिंग देखेंगे, क्योंकि शुरुआती पाँच छः ओवर के बाद फिर बैटिंग के लिए विकेट बढ़िया हो जाता है। और दोस्तों यहाँ का टी ट्वेंटी के अंदर एवरेज स्कोर भी एक सौ चालीस से एक सौ साठ के बीच रहा है। पहले दोस्तों हम बात कर लेते हैं KHP टीम्स की, जो कि काफ़ी मजबूत टीम है और इस टूर्नामेंट में अब तक तीन मैच खेले हैं और तीन के तीनों मैच अपने जीत के आ रहे हैं। इनका बैटिंग में इनका ओपनिंग कॉम्बिनेशन बहुत ज़बरदस्त है। वहीं दोस्तों इस मैच की जो दूसरी टीम रहने वाली है यहाँ पे SOP की टीम, वो भी सेकंड पोजीशन पे है टूर्नामेंट यहाँ पे पॉइंट्स टेबल में। लास्ट के इस टूर्नामेंट में अब तक जो तीन मैच खेले हैं, दो मैच पे इन्होंने जीत हासिल किया हुआ और लास्ट यहाँ पे पहले मैच में हार का सामना करना पड़ता था, लेकिन लास्ट के दो मैच से काफ़ी अच्छा करके ये लोग भी आ रहे हैं। स्टार्ट करते हैं पहले दोस्तों हम यहाँ पे बात करते हैं KHP की, तो उनकी तरफ से आपको ओपनिंग करते हुए दिखेंगे साहिबजादा फरहान, उनके साथ ओपन करने आएंगे मोहम्मद हैरिस। बात करें दोस्तों फरहान की राइट हैंड बैट्समैन है। लास्ट गेम में दोस्तों उन्होंने पैंतालीस रन का स्कोर किया, उसके पहले तिरपन और उन्नीस का स्कोर है। लास्ट ईयर दोस्तों उन्होंने बारह गेम के अंदर चार सौ सैंतालीस रन किए थे, चालीस की एवरेज था। लास्ट ईयर दोस्तों इस टूर्नामेंट के हाईएस्ट रन गेटर थे। ये आपको ओपन करते हुए नजर आएंगे। कैप्टन वाइस कैप्टन यदि आप किसी बल्लेबाज को बनाना चाहो तो निश्चित तौर में आप इन्हें बना सकते हो। काफ़ी टैलेंटेड बल्लेबाज माने जाते हैं स्पेशली डोमेस्टिक सर्किट में। इनके साथ ओपन करने आएंगे Mohammad Haris, right hand batsman, wicket keeper बल्लेबाज। हालांकि दोस्तों हिट और मिस वाले बल्लेबाज हैं, लेकिन एक तरह से जब तक रहते हैं रन बनाते रहते हैं, साथ में कीपिंग करेंगे तो वहाँ से भी आपको कुछ ना कुछ पॉइंट जरूर दे के जाएंगे, कैचिंग और स्टंपिंग के भी। लास्ट गेम में सैंतीस रन किए, उसके पहले तैंतीस के, उसके पहले दस किए थे, तो लास्ट के दो गेम में दोनों में थर्टी प्लस है। आप इनको भी सी बी सी के रूप में देख सकते हो, क्योंकि यदि तीस चालीस बैटिंग से कर गए और एक आध दो कैच पकड़ लिए तो आपको अच्छा खासा पॉइंट देके जाएंगे। तो कैप्टन वाइस कैप्टन बिल्कुल आप इन्हें बना सकते हो, एक अच्छी चॉइस आपके लिए रहने वाले हैं। ओवरऑल स्टेट्स इनका इस, इस, इस टूर्नामेंट से पहले चौदह गेम के अंदर दो सौ सतासी रन था। पी एस एल में भी ये खेलते हैं। वन डाउन बैटिंग करते हुए देखेंगे Kamran Ghulam, right hand batsman है, left arm orthodox part time bowling करते हैं। लास्ट गेम में छः के, उसके पहले नौ, पहले गेम में उनतालीस। हालांकि दोस्तों अभी अब ज़्यादा बॉलिंग नहीं कर रहे हैं, लास्ट गेम इनको एक भी ओवर नहीं मिला था, उसके पहले दो ओवर की बॉलिंग कराई हुई थी, लेकिन दोस्तों है अच्छे पिक, इसलिए क्योंकि टॉप ऑर्डर के अंदर बैटिंग करते हैं और कभी भी दो तीन ओवर की बॉलिंग कर सकते हैं। पीएसएल के अंदर भी जो लास्ट ईयर पीएसएल का था उसमें काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस था, भले ही लास्ट के दो गेम में कुछ खास नहीं कर पाए, लेकिन फिर भी मेरा सजेशन रहेगा अपनी टीम में एज अ प्लेयर जरूर ट्राई करें क्योंकि अच्छे बल्लेबाज हैं। कैप्टन वाइस कैप्टन जीएल के अंदर ही बनाएं। नीचे देखेंगे दोस्तों Adil Amin right hand batsman, last game में चालीस रन किए, दो ओवर की बॉलिंग करा, एक विकेट निकाला, उसके पहले छः और चौबीस का स्कोर है। हालांकि दोस्तों लास्ट ईयर उन्होंने आठ मैच के अंदर एक सौ तीन किए थे पच्चीस की ओर से। अब दोस्तों इनका मतलब बॉलिंग जरूर लास्ट गेम में दो ओवर का करा हुआ है, लेकिन अब इनसे हर मैच में बॉलिंग से उम्मीद नहीं करेगा, कभी आठ दस मैच में जाके एक आध दो ओवर की बॉलिंग करते हैं। लास्ट ईयर तो उन्होंने एक भी बॉलिंग नहीं कराई थी, लास्ट ईयर उनको एक भी विकेट नहीं मिला था, लेकिन अब यहाँ पे देखिए तीन मैच में सिर्फ दो ओवर डाले हैं, तो बॉलिंग से हम उम्मीद नहीं करेंगे। हाँ बैटिंग आपको टू डाउन जरूर करते हुए नजर आएंगे, तो यदि आप लेना चाहो तो बिल्कुल ट्राई कर सकते हो। मोहम्मद सरवर की बात करें दोस्तों right arm medium pace bowler, दोस्तों ये आपको बैटिंग सेक्शन में मिलेंगे। हालांकि दोस्तों इस सीरीज से पहले उन्होंने जो अपने आखिरी तीन टी ट्वेंटी मैच खेले थे वहाँ पर उन्होंने सिर्फ ग्यारह रन बनाए थे और आठ विकेट चटकाए थे तीन मैच में दस ओवर की बॉलिंग करके। तो जैसे ही मतलब फर्स्ट मैच में प्लेइंग इलेवन में आए और फर्स्ट मैच में उन्होंने तीस रन किए थे, बॉलिंग नहीं कराई थी, मैंने ये क्लियर बोला था कि किसी भी मैच में अपने चार ओवर करके चले जाएंगे। उसके बाद चौबीस के सेकंड मैच में बॉलिंग नहीं कराई, लास्ट मैच में सीधे चार ओवर डाले, एक विकेट चटका दस रन किए, क्योंकि वो बॉलिंग करना जानते हैं, टीम दो मैच इनको यूज नहीं कर रही थी। लेकिन बैटिंग सेक्शन में प्लेयर आपको मिलेगा, सिलेक्शन अभी भी बहुत कम है, आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट रहेगा क्योंकि नंबर पाँच के अंदर बैटिंग करेगा, प्लस यदि चार ओवर से फिर चार ओवर की फिर से बॉलिंग कर गया तो बहुत अच्छा ऑप्शन रहेगा। कैप्टन वाइस कैप्टन मत बनाएं, अपनी टीम में एज अ प्लेयर जरूर ट्राई करें क्योंकि बैटिंग बॉलिंग दोनों से पॉइंट देके आपको जा सकता है। एक आध विकेट तो निकाल ही लेगा और साथ में बैटिंग से बीस पच्चीस तो कर ही रहे हैं, चौंतीस, चौबीस, चौंतीस, चौ, चौबीस और तीस का स्कोर आप देख सकते हो। बात करें दोस्तों आमिर जमत की, थोड़ा नीचे खेल रहे हैं, बॉलिंग करने रहे हैं, तो मेरे हिसाब से एवरेज पिक है, आप आसानी से छोड़ सकते हो। खालिद उस्मान की बात करें, left arm orthodox right hand batsman, last में आकर थोड़ा सा हिटिंग कर सकते हैं, प्लस तीन चार ओवर के आसपास बॉलिंग करेंगे। लास्ट गेम में हालांकि दो ही ओवर डाला था, उसके पहले चार ओवर दो विकेट उन्नीस रन, उसके पहले तीन ओवर जीरो विकेट बाईस रन, तो पंद्रह बीस बैटिंग से कर सकते हैं, प्लस तीन चार ओवर के आसपास बॉलिंग देख सकते हैं, तो इंपॉर्टेंट रहेंगे, अपनी टीम में एज अ प्लेयर जरूर ट्राई करेगा। हालांकि बहुत विकेट टेकिंग नेचर के बॉलर नहीं है, लास्ट गेम में तीन गेम के अंदर चार विकेट मिले थे, नौ ओवर डालकर और पंद्रह रन किए थे, तो ठीक ठाक से ऑलराउंडर हैं। मैच को छोड़ दीजिएगा, उसका रीजन ये है दोस्तों कि लास्ट मैच में इनको एक भी ओवर की बॉलिंग नहीं दी गई थी, इसलिए रिस्की रहेंगे। अरशद इकबाल की बात करें, राइट आर्म मीडियम पीएसएल के अंदर भी अच्छा परफॉर्मेंस था और लास्ट मैच में भी इन्होंने चार ओवर पूरे डाले, विकेट नहीं मिला, उसके पहले एक एक विकेट था दो मैच में, लेकिन सबसे इनका जो प्लस पॉइंट है चार ओवर की बॉलिंग हर मैच में डालते हैं, तो आपके लिए इंपॉर्टेंट रहेंगे। बॉल फर्स्ट होगा तो डेथ में भी डालेंगे। लास्ट ईयर बारह गेम के अंदर उन्होंने चौदह विकेट चटकाए थे और उनतालीस ओवर में। और इमरान खान सीनियर की दोस्तों बात करें, राइट आर्म मीडियम है, हालांकि पहले मैच में इसने चार विकेट निकाले थे और दोस्तों पहला मैच इनके पॉइंट यहाँ से इमरान खान सीनियर हो गए और ऊपर चलोगे तो आपको यहाँ पे दिखेंगे जैसे गुलाम हो गए सारे प्लेयर्स के। जो फर्स्ट मैच की परफॉर्मेंस थी वो फैंटेसी एप्लीकेशन पे ऐड नहीं हुई थी क्योंकि ये मैच समय से पहले थोड़ा शुरू हो गया था, मतलब मैच का स्टार्ट स्टार्ट होने का टाइम दोपहर में दो बज के पंद्रह मिनट था, लेकिन सभी फैंटेसी एप्लीकेशन पे इसकी डेडलाइन दो बज के तीस मिनट की रखी हुई थी, तो इसलिए समय से पहले होने के कारण इस मैच फर्स्ट मैच को जो इस टीम का था फैंटेसी एप्लीकेशन ने अबाउंडेड करार कर दिया था।
जिस वजह से फर्स्ट मैच के पॉइंट प्लेयर्स के ऐड नहीं हो पाए थे, इसलिए यहाँ पे इमरान खान सीनियर के पॉइंट फैंटेसी एप्लीकेशन पे काफ़ी कम शो कर रहे होंगे। लास्ट के दो मैच में कुछ खास नहीं किया नहीं, इसलिए काफ़ी कम शो कर रहे होंगे और इसीलिए काफ़ी लोग इन्हें इग्नोर कर रहे हैं। लेकिन लास्ट ईयर इस टूर्नामेंट के हाईएस्ट विकेट टेकर थे, बारह गेम में सोलह विकेट निकाले थे। लेकिन मेरा यही मानना है एक बार फिर से बैक करिए, क्योंकि चार ओवर तो पूरे डाल ही रहे हैं, अच्छे कभी भी अच्छा खासा विकेट निकाल सकते हैं। जूनियर की बात करें, तीन मैच के अंदर चार विकेट निकालने में सफल रहे हैं, बिल्कुल ट्राई कर सकते हो, ये भी तीन चार ओवर डालते हुए नजर आएंगे। बेंच में कुछ प्लेयर हैं, शायद लोग खेलते हुए आपको इस मैच में ना दिखें। तो दोस्तों आपके सामने परफॉर्मेंस आप देख लीजिए KHP का expected playing eleven with batting order लगभग आपको ये देखने को मिल सकता है। अब दोस्तों इस मैच की जो हमारी दूसरी टीम रहने वाली है SOP, हम उसकी बात कर लेते हैं, लेकिन उससे पहले आपको बता दूं मैच का फाइनल अपडेट और फाइनल टीम टेलीग्राम पे दिया जाएगा। इसी वीडियो को डिस्क्रिप्शन और फर्स्ट कमेंट में लिंक है, क्लिक करके तुरंत टेलीग्राम से जुड़ जाएं लास्ट मिनट अपडेट और फाइनल टीम के लिए। दोस्तों इस टीम ने इस टूर्नामेंट में तीन मैच खेले हैं, दो मैच में जीत हासिल किया हुआ है, एक मैच में हार का सामना करना पड़ा है। इनकी तरफ से आपको ओपनिंग करते हुए दिखेंगे जैन अब्बास, उनके साथ ओपन करने आएंगे मोहम्मद शहजाद। बात करें दोस्तों जैन अब्बास की, लेफ्ट हैंड बैट्समैन है, लास्ट गेम में पैंसठ रन किए, उसके पहले उन्नीस और चौदह के दो स्कोर थे, हालांकि लास्ट गेम में फिफ्टी किया, लेकिन है थोड़ा अटैकिंग नेचर के बल्लेबाज, पहले बॉल से हिटिंग करते हैं, उस सिचुएशन में कई बार इनका विकेट चला जाता है, लेकिन फिर भी बैटिंग सेक्शन से जरूर ट्राई करें। लास्ट ईयर दोस्तों, लास्ट ईयर नहीं है, लास्ट ईयर नहीं खेलते, इनका ओवरऑल स्टेट्स है। ओवरऑल इस सीरीज से पहले अंठावन गेम के अंदर चौदह सौ अड़तीस रन थे, सत्ताईस की एवरेज से। तीस चालीस तो दोस्तों इनको करना चाहिए क्योंकि सत्ताईस का एवरेज ही है, लेकिन कभी कभार अच्छा टिक जाते हैं। पावर प्ले में यदि खेल गए तो तीस चालीस तो जरूर करके जाएंगे, तो अब्बास को भी अपनी टीम में जरूर ट्राई करेगा। मोहम्मद शहजाद लास्ट गेम में सात किए। अब दोस्तों इनका ओवरऑल स्टेट्स तो यदि मिलता है तो मैं टेलीग्राम पर अपडेट कर दूंगा, लास्ट ईयर खेले नहीं थे। और दोस्तों वन राउंड बैटिंग करते हुए दिखेंगे Zeeshan Ashraf, left hand batsman, wicket keeper बल्लेबाज। लास्ट गेम में सोलह की, उसके पहले बारह चार एवरेज ऑप्शन है। लास्ट ईयर भी कुछ खास नहीं कर पाए थे, नौ गेम में सिर्फ चौरानवे किए थे दस की एवरेज से, आसानी से आप छोड़ दीजिए। नीचे देखो दोस्तों Agha Salman, right hand batsman और ब्रेक बॉलर। दोस्तों इस टीम का बॉलिंग बहुत अच्छा है, बैटिंग से यदि लोग डेढ़ सौ कर गए तो सामने वाले को बनाने नहीं देंगे, एक सौ चालीस भी कर गए तो नहीं बनाने देंगे। लास्ट मैच में एक जो लास्ट मैच था इस टीम का, सामने वाली टीम को सेवेंटी नाइन में ऑल आउट कर दिया था। उसका रीजन ये था आगा सलमान ने लास्ट मैच में तीन ओवर में पाँच विकेट ले लिए थे, उसके पहले तीन विकेट। आगा सलमान बैटिंग से कुछ नहीं कर पा रहे हैं। देखिए अब तीनों मैच में बैटिंग से देखिए चार रन, जीरो रन, चार रन, बैटिंग से तीन मैच में आठ रन बनाए हैं, लेकिन बॉलिंग से देखिए तीन मैच में आठ विकेट हो चुके हैं। तो मस्ट है पिक कैप्टनसी के सबसे सेफ ऑप्शन, क्योंकि चार ओवर की बॉलिंग कर रहे हैं, नंबर चार के आसपास बैटिंग कर रहे हैं, भले ही बैटिंग से भी शुरुआत में कुछ नहीं कर पाए हैं, लेकिन रन कभी भी बना सकते हैं। लास्ट ईयर भी सात गेम के अंदर एक सौ छिहत्तर रन किए थे। बात करें दोस्तों सारून सिराज, ये इस टीम के ऐसा प्लेयर है जो हर मैच में बंदा परफॉर्म कर रहा है। लास्ट गेम में पैंतीस, उसके बाद सत्तावन, छत्तीस, तीनों मैच में बढ़िया स्कोर है। हालांकि लास्ट ईयर सिर्फ एक मैच इसको खेलने को मिला था जहाँ पे इसने अठारह रन किए थे, लेकिन यहाँ पे तीनों मैच में कमाल की परफॉर्मेंस है और फील्डिंग भी बहुत ज़बरदस्त है। कल या फिर लास्ट मैच में मैं इनका मैच लाइव देख रहा था, क्या ज़बरदस्त कैच पकड़ा था। तो सारून सिराज इंपॉर्टेंट रहेगा, अपनी टीम में एज ए प्लेयर जरूर ट्राई करें। हालांकि थोड़ा सा नीचे खेलते हैं लेकिन फॉर्म अच्छा चल रहा है, क्योंकि इन फॉर्म प्लेयर आपकी टीम में छोड़ना बहुत रिस्की हो जाता है। नीचे देखें दोस्तों हसन अली, यहाँ पे नीचे की अब इसने दोस्तों एक विकेट निकाला था, हसन खान है, सॉरी हसन खान इसका नाम है, हसन अली लिख गया, हसन खान नाम है इसका। तो आप देख सकते हो हसन खान, मैंने यहाँ पे समझा दिया आपको। तो लास्ट मैच में एक विकेट निकाला, एक अच्छी विकेट रहेगी। इलियास को दोस्तों जरूर ट्राई कर लीजिएगा। राइट आर्म मीडियम लास्ट गेम में एक विकेट निकाला, उसके पहले जीरो विकेट तीन विकेट यहाँ पे थे, तो अच्छा खासा बॉलिंग कर रहे हैं। लास्ट गेम में ये लोग सामने वाली टीम को सिर्फ सेवेंटी नाइन सेवेंटी नाइन पे समेट दिए थे, इस वजह से ज़्यादा बॉलिंग नहीं की, लेकिन, लेकिन अच्छा खासा बॉलिंग करके जाते हैं। नीचे चलेंगे तो दोस्तों दिखेंगे इमरान रंधावा, लास्ट गेम में नौ किए, उसके पहले दो तीन बैटिंग बॉलिंग भी ज़्यादा नहीं मिल रहा, दो ओवर के आसपास ही कर रहे हैं, इसलिए ये भी रिस्की हैं। और लास्ट गेम में तो एक भी ओवर नहीं मिला। नीचे की हैं दोस्तों समीन गुल, अब दोस्तों इसने दो ओवर डाले विकेटलेस रहे, उसके पहले चार ओवर डाले दो विकेट निकाले, उसके पहले भी चार ओवर डाल के तीन विकेट निकाले, अच्छा विकेट निकाल रहे थे, पाँच विकेट निकाल चुके थे। लास्ट गेम में दो ओवर क्यों मिले, मैं रीजन ऑलरेडी डिस्कस कर चुका हूँ। सामने वाली टीम सिर्फ तेरह चौदह ओवर पर ही सिमट गई थी। फैजल अकरम की बात करें, ये भी तीन चार ओवर के आसपास डालेंगे, जीएल में जरूर ट्राई कर लीजिएगा, हालांकि उतने विकेट टेकिंग अब तक नहीं दिखे हैं। माजिद की बात करें दोस्तों, लास्ट गेम में तीन ओवर एक विकेट, उसके पहले चार ओवर एक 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 विकेट निकाल रहे हैं, एक आज जीएल में ट्राई कर सकते हो, ठीक ठाक से विकेट आपके लिए रहने वाले हैं। दोस्तों यहाँ पे शोएब मकसूद लास्ट मैच नहीं खेले थे इंजरी की वजह से, यदि शोएब मकसूद की वापसी होगी तो सीधे सीधे यहाँ पे मोहम्मद शहजाद की जगह आएंगे और ये सीधे बाहर चले जाएंगे। तो देखते हैं आफ्टर टॉस एसओबी की टीम क्या करती है। अभी अभी के लिए तो आप यही बैटिंग ऑर्डर मान सकते हो, यदि शोएब मकसूद आते भी हैं तो सीधे सीधे ओपन कर जाएंगे इनकी जगह, बाकी बैटिंग ऑर्डर आपको सेम देखने को मिल सकता है। अब दोस्तों इस मैच का टीम क्या है, टीम देख लेते हैं, लेकिन उससे पहले आपको बता दूं मैच का फाइनल अपडेट और फाइनल टीम टेलीग्राम पर दिया जाएगा। इसी वीडियो को डिस्क्रिप्शन और फर्स्ट कमेंट में लिंक दिया हुआ है, क्लिक करके तुरंत टेलीग्राम से जुड़ जाएं लास्ट मैच अपडेट और फाइनल टीम के लिए। तो दोस्तों इस मैच का टीम क्या है, चलिए टीम देखते हैं। दोस्तों बात कर लेते हैं टीम की। विकेट कीपिंग सेक्शन दोस्तों मैं मोहम्मद हैरिस के साथ जा रहा हूँ। बैटिंग सेक्शन दोस्तों मैंने जैन अब्बास को अपनी टीम में रखा हुआ है, यहाँ से साहिबजादा फरहान मेरे पास हैं, यहाँ से मैंने यहाँ से मोहम्मद सरवर अफरीदी के साथ जा रहा हूँ, यहाँ से मैंने सारून सिराज को अपनी टीम में रखा हुआ है। ऑलराउंडर सेक्शन दोस्तों कामरान गुलाम मेरे पास है और ऐसे मैंने आगा सलमान को पिक किया हुआ है। बॉलिंग सेक्शन दोस्तों इमरान खान सीनियर हैं, समीन गुल को मैंने लिया हुआ है, मोहम्मद इलियास मेरे पास हैं और ऐसे मैंने ऐसे अरशद इकबाल को अपनी टीम में लिया हुआ है। कैप्टन की दोस्तों बात करें तो आगा सलमान एक सेफ कैप्टनसी ऑप्शन है, टू राउंड के आसपास बैटिंग करते हैं, प्लस चार ओवर की पूरी बॉलिंग करते हैं, जबरदस्त फॉर्म में दिख रहे हैं, तीन मैच के अंदर आठ विकेट ले चुके हैं, तो इसलिए कैप्टनसी के बढ़िया ऑप्शन है। वाइस कैप्टन दोस्तों मैंने हैरिस को किया हुआ है क्योंकि दोस्तों ये थोड़ा सा मजबूत टीम से भी आते हैं और सबसे बड़ी बात दोस्तों ये ओपन करते हैं प्लस विकेट कीपिंग करेंगे तो वहाँ से भी हमें पॉइंट देंगे। लास्ट के दो मैच में दोनों में थर्टी प्लस का स्कोर है, इसलिए मेरे वाइस कैप्टन इनको किया हुआ है। कैप्टन वाइस कैप्टन आप दोस्तों यहाँ से साहिबजादा फरहान को कर सकते हो जो कि अच्छे टच में लगे हैं, लास्ट ईयर इस टूर्नामेंट के हाईएस्ट रन गेट रन गेटर थे। इसके अलावा कमरान गुलाम भी एक अच्छे पिक हो सकते हैं, ये लोग कुछ सीबीसी के अच्छे ऑप्शन है। बाकी अभी के लिए मेरा यही टीम है, अभी के लिए मैं भी इसी टीम से कॉन्टेस्ट ज्वाइन करूँगा, लेकिन दोस्तों फाइनल टीम नहीं है, आफ्टर टॉस इसमें थोड़ा बहुत अपडेट भी हो सकता है। तो जो भी इस मैच का फाइनल टीम होगा आफ्टर टॉस आपको टेलीग्राम चैनल पर प्रोवाइड कर दिया जाएगा, तो आप तुरंत आके टेलीग्राम चैनल से जुड़ जाएँ। इसी वीडियो को डिस्क्रिप्शन और फर्स्ट कमेंट में आपको लिंक मिल जाएगा, क्लिक करके आपने तुरंत टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लेना है लास्ट मैच अपडेट और फाइनल टीम के लिए। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक जरूर कर दीजिएगा और यदि आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करके बेल का आइकन प्रेस करिए, टेलीग्राम जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, वीडियो वॉच करने के लिए दिल से धन्यवाद।